नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके चैनल Nai Umang में। तो अभी आपकी थोड़े दिन पहले क्या आपकी क्लासें हैं, Rajasthan high court group D के आपके टेस्ट चल रहे थे और अब आपकी क्या है क्लासें शुरू कर दी गई है। यानी आपको रोजाना या फिर एक दिन छोड़कर एक दिन आपको क्या है, जब तक आपकी एग्जाम डेट घोषित नहीं हो जाती, लॉकडाउन नहीं खुलता, जब तक आपकी क्या है एक एक टॉपिक पे आपको क्लासें हैं वो आपको मिल जाया करेगी। तो आज का जो आपका ये वीडियो यानी क्लास है वो आपको पता ही है, आपने डिमांड की थी सर हमें राजस्थान के ऐतिहासिक व्यक्तियों के बारे में क्या है वीडियो, क्या है हमारी क्लास है वो दो। तो आज के जो आपका ये क्लास है इसमें आप, आपका पहला पार्ट है और इसमें राजस्थान के ऐतिहासिक व्यक्तियों के बारे में 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपका ये पहला पार्ट होगा। इसी तरह से आप क्या है पार्ट आगे बनाए बन, बनाते जाएंगे पचास पचास क्वेश्चन के, ताकि आपका वीडियो भी लेंथी ना हो और आपको क्या है आसानी से सभी चीज़ें समझ में आ जाए। तो अगर आप Rajasthan high court group D की, राजस्थान राजस्थान पुलिस की, राजस्थान पटवारी की या फिर राजस्थान की किसी भी गवर्नमेंट जॉब की आप तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए क्या है ये आपकी क्वेश्चन है बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। तो अगर आपने पहले क्वेश्चन कर रखे हैं तो आप टेस्ट के रूप में भी लगा सकते हैं इसको, अदरवाइज आप क्या है इसको ध्यान से देख के अच्छी तरह इनको याद कर ले। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, राजस्थान के प्रथम क्रांतिकारी कौन थे? ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। राजस्थान के प्रथम क्रांतिकारी आपसे पूछा है तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा अर्जुन लाल सेठी होगा। क्या आएगा इसमें? Arjun Lal Sethi, option number A आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। इसमें थोड़ा सा सस्पेंस था मेरे को अर्जुन लाल सेठी और अमरचंद बांठिया में से, और जब आपको ये क्वेश्चन क्लास में करवाया गया था तब भी क्या इसमें थोड़ा डाउट था, लेकिन सभी क्लास सभी बुक्स में क्या है अर्जुन लाल सेठी ही दे रखा है, तो एक बार इसको चेक जरूर कर ले। फिर क्या है, आबू का राजस्थान में विलय किसके प्रयत्न से हुआ? आबू का जो राजस्थान में विलय है वो किसके प्रयत्न से हुआ था? चार चारों ऑप्शन में से अगर बात करें तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर डी आएगा, गोकुल भाई भट्ट के क्या है प्रयत्न से क्या है आबू का जो राजस्थान में विलय हुआ था। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। फिर क्या है, सीकर के हर्ष मंदिर का निर्माण किस शासन शासक के शासनकाल में पूरा हुआ था? यानी सीकर में जो हर्ष मंदिर है उसका निर्माण आपको बताना है कि किस शासक के शासनकाल में पूरा हुआ था। तो किसके शासनकाल में पूरा हुआ था ये? ये हुआ था सिंहराज, ऑप्शन नंबर बी। फिर है चौहानों की शक्ति का सबसे अधिक विस्तार किस शासक के समय हुआ था? यानी चौहानों की शक्ति का जो सबसे अधिक विस्तार आपसे पूछा गया है वो किस शासक के समय हुआ था? तो इसमें आपका सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, विग्रहराज द्वितीय।
फिर है ग्यारह सौ सैंतीस ईस्वी में आना सागर झील का निर्माण किसने करवाया था? ग्यारह सौ सैंतीस में आना सागर झील का निर्माण वो किसने करवाया था? तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा वो आएगा अर्णोराज, ऑप्शन नंबर सी आएगा, ऑप्शन नंबर सी है इसमें बिल्कुल सही जवाब है, अर्णोराज आएगा इसमें। फिर क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आप अजमेर में शाही यानी दौलत बाग जिसे वर्तमान में सुभाष उद्यान के नाम से जाना जाता है का निर्माण किसने करवाया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये कि अजमेर में शाही यानी दौलत बाग जिसमें वर्तमान में सुभाष उद्यान के नाम से जाना जाता है का निर्माण किसने करवाया था? तो इसमें आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए जहांगीर ने। बढ़ते नेक्स्ट की ओर आपको बताना है कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री डेविड लॉयड ने राजपुताना के किस शासक को पुरुष या एक बुद्धिमान व्यक्ति तथा अपने महान देश के पुरुष का शानदार नमूना की संज्ञा दी थी? ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इसमें जो आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह को। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, आपको आपके सामने अगला क्वेश्चन क्या है, आना सागर झील के किनारे किस मुगल शासक ने पांच बारह दरियों का निर्माण करवाया था? तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी शाहजहां ने। शाहजहां ने क्या करवाया था? आना सागर झील के किनारे क्या है पांच बारह दरियों का निर्माण करवाया था। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, अर्णोराज द्वारा बराह मंदिर का निर्माण कहां पर करवाया गया? अर्णोराज द्वारा बराह मंदिर का निर्माण है वो कहां पर करवाया गया? तो इसमें आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए पुष्कर में। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, नेक्स्ट क्या आपका, चौहानों में पितृहंता कौन कहलाता है? बताइए चौहानों में पितृहंता कौन कहलाता है? चारों ऑप्शन में से आपका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी आएगा इसमें जगदेव। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, नेक्स्ट क्या है, किसके समय को सांबर के चौहानों का स्वर्ण काल माना जाता है? किसके समय को सांबर के चौहानों का स्वर्ण काल माना जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसमें आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए विग्रहराज चतुर्थ को, यानी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, नेक्स्ट है टोंक में बीसल सागर बांध का निर्माण किसने करवाया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। टोंक में बीसल सागर बांध का निर्माण वो किसने करवाया था? वो करवाया था विग्रहराज चतुर्थ ने। तो ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें भी बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, नेक्स्ट क्या है, मारवाड़ का वह शासक जिसने मृत्यु पर्यंत महाराणा प्रताप की तरह मुगलों से लोहा लिया, लोहा किया परंतु उनकी अधीनता स्वीकार नहीं की। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। आपको बताना है मारवाड़ का वह शासक जिसने मृत्यु पर्यंत महाराणा प्रताप की तरह मुगलों से लोहा किया परंतु उनकी अधीनता स्वीकार नहीं की, कौन थे वो? तो वो थे राव चंद्र सेन, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। राव चंद्र सेन से संबंधित आपका एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है एग्जाम में, क्योंकि बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो इन्हीं के क्या है, इन्हीं से संबंधित पूछे गए एग्जाम में। फिर क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? चित्तौड़ के वे दो वीर जिनका, जिनकी वीरता पर मधुर होकर अकबर ने हाथियों पर चढ़ी उनकी पाषाण मूर्तियाँ आगरा के किले के द्वार पर लगवाई। तो वो कौन थे? तो वो थे जयमल और पत्ता। ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें। क्या आएगा इसमें? ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। सर थॉमस रो भारत किस वर्ष आया? आपसे पूछा है सर थॉमस रो है वो भारत किस वर्ष आया था? तो वो आए थे 1615 ईस्वी में। सन 1615 में क्या है, सर थॉमस रो है वो भारत में आए थे। उसके बाद क्या है क्वेश्चन, निम्न में से किन वीरों ने महाराणा प्रताप के जाने के बाद हल्दी घाटी युद्ध लड़ा था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन ये, निम्न में से किन वीरों ने महाराणा प्रताप के जाने के बाद क्या है हल्दी घाटी युद्ध लड़ा था? कौन कौन थे वो? तो इसमें आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, हकीम सूरी, हकीम सूर और भीम सिंह ने। ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है, निम्न में से वह युद्ध जिसमें समस्त राजपूत शक्तियों ने एकजुट होकर युद्ध किया। निम्न में से वह युद्ध जिसमें समस्त राजपूत शक्तियों ने एकजुट होकर युद्ध किया कौन सा था? तो चारों ऑप्शन में से आपका ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल सही जवाब है। खानुआ का युद्ध है वो क्या है, समस्त राजपूत शक्तियों ने एकजुट होकर किया था। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्या है, अकबर द्वारा महाराणा प्रताप को समझाने हेतु भेजे गए व्यक्तियों का सही क्रम कौन सा है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये, यानी जब अकबर ने क्या है महाराणा प्रताप को समझाने के लिए व्यक्ति भेजे थे बार बार, तो उसमें से आपको बताना है कि सही क्रम कौन सा है। सही क्रम था पहले, सबसे पहले कौन गए थे? जलाल खां गए थे। उनके बाद कौन गया था? उनके बाद गए थे मान सिंह प्रथम, फिर गए थे भगवंत दास, फिर गए थे टोडरमल। तो ये चार व्यक्ति भेजे थे उन्होंने, ये उनका सही क्रम है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कौन सी जोड़ी सही सुमेलित है, कौन सी जोड़ी है वो सही सुमेलित है। तो चार ऑप्शन है वो आपके सामने है, इनमें से क्या है आपका जो सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, तराइन का प्रथम युद्ध है वो क्या है, मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के मध्य हुआ था। बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है, राजस्थान में स्थापित स्थापत्य कला का जनक किसको कहा जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये, राजस्थान में स्थापत्य कला का जनक है वो किसको कहा जाता है? चारों ऑप्शन में से आपका जो सही जवाब होगा वो होगा option number B, Maharana Kumbha को क्या है राजस्थान में स्थापत्य कला का जनक कहा जाता है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है, किस शासक के प्रश्रय में वृंदावन से लाई गई श्रीनाथ की मूर्ति सिहाड़ गाँव या नाथद्वारा में स्थापित की गई? बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इसका जो आपका सही जवाब होगा वो क्या होगा?
ऑप्शन नंबर डी आएगा इसमें, महाराणा राज सिंह प्रथम के शासन में क्या है ये स्थापित की गई थी। परसरे में वृंदावन से लाई गई श्रीनाथ की मूर्ति सिहाड़ गांव नाथद्वारा में स्थापित की गई थी महाराणा राज सिंह प्रथम के शासन में। नेक्स्ट क्या है, महाराणा प्रताप का राज्यारोहण यानी राज्याभिषेक हुआ था, कहाँ पे हुआ था ये आपको बताना है। महाराणा प्रताप का जो राज्याभिषेक है वो कहाँ पे हुआ था? तो चारों ऑप्शन में से आपका ऑप्शन नंबर बी है गोगुंदा में, बिल्कुल सही जवाब होगा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है, महाराणा संग्राम सिंह द्वारा किस युद्ध में मुगल शासक बाबर की सेना को हराया गया था? क्वेश्चन क्या है, महाराणा संग्राम महाराणा संग्राम सिंह द्वारा किस युद्ध में मुगल शासक बाबर की सेना को हराया गया था? तो चारों ऑप्शन में से जो आपका सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, बयाना का युद्ध होगा। वो बयाना का युद्ध होगा, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्या है कि बीकानेर के किस शासक ने मुगलों की जीवन पर्यंत सेवा की थी, यानी जीवन पर्यंत सेवा की थी वो कौन से कौन थे? तो वो थे Maharaja Rai Singh. Option number C आएगा इसमें, बिल्कुल सही जवाब। फिर क्या है, अकबर द्वारा राजपूत राजाओं में सर्वोच्च मनसब प्रदान किया गया था। अकबर द्वारा राजपूत राजाओं में सर्वोच्च मनसब प्रदान किया गया था, किसको प्रदान किया गया था? चारों ऑप्शन में से आपका जो सही जवाब है वो क्या आएगा इनमें से? ऑप्शन नंबर डी आएगा, राजा मान सिंह। किसको? राजा मान सिंह को। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है कि निम्न में से किस क्षेत्र की सूबेदारी अकबर द्वारा मान सिंह को प्रदान नहीं की गई थी? यानी निम्न में से किस क्षेत्र की सूबेदारी है वो अकबर द्वारा मान सिंह को प्रदान नहीं की गई थी? चारों ऑप्शन में से आपका ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल सही जवाब है, उड़ीसा की। नेक्स्ट क्या है आपका, मुगल बादशाह अकबर एवं जहांगीर किस राजपूत शासक को अपने साम्राज्य का स्तंभ मानते थे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि मुगल बादशाह अकबर एवं जहांगीर किस राजपूत शासक को अपने साम्राज्य का स्तंभ मानते थे? तो इसमें से आपका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, महाराजा राय सिंह को। किसको? महाराजा राय सिंह को। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्या है, महारावल आस्करण की पटरानी प्रेमल देवी ने डूंगरपुर में भव्य नौलखा बावड़ी का निर्माण कब करवाया? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। महारावल आस्करण की पटरानी प्रेमल देवी ने डूंगरपुर में भव्य नौलखा बावड़ी का निर्माण वो कब करवाया था? तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी होगा इसमें पंद्रह सौ छियासी ईस्वी में, बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते हैं नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है, बीकानेर के किस शासक को जागलन जंगलधर बादशाह की उपाधि से सम्मानित किया गया? बताइए, बीकानेर के किस शासक को जंगलधर बादशाह की उपाधि से सम्मानित किया गया? तो चारों ऑप्शन में से आपका जो सही जवाब होगा वो होगा महाराणा करण सिंह को, यानी ऑप्शन नंबर सी है, उसमें आपका बिल्कुल सही जवाब है। जांगल धर का बादशाह है वो बीकानेर के किस शासक को दी गई उपाधि है? महाराणा करण सिंह को। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है कि राजस्थान के इतिहास में वीर हाड़ी रानी के नाम से विख्यात वह वीरांगना जिसने युद्ध भूमि में जाते हुए अपने पति को निशाने के तौर पर अपना सिर काट कर दे दिया था, कौन थी? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये कि राजस्थान के इतिहास में वीर हाड़ी रानी के नाम से विख्यात वह वीरांगना जिसने युद्ध भूमि जाते वक्त अपने पति को निशानी के तौर पर अपना सिर काट कर दे दिया था, कौन थी वो? वो थी सलह कंवर। ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्या है? राय सिंह प्रशस्ति स्थित है। तो राय सिंह प्रशस्ति है वो कहाँ पर स्थित है? तो वो है जूनागढ़ में। ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें। राय सिंह प्रशस्ति है वो कहाँ पे है? जूनागढ़ में। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका कि राजस्थान में वैष्णव धर्म का सर्वश्रेष्ठ यानी सर्वप्रथम उल्लेख किस अभिलेख में मिलता है? कौन से अभिलेख में क्या है आपको बताना है। राजस्थान में वैष्णव धर्म का जो सबसे सर्वप्रथम उल्लेख है वो किस अभिलेख में मिलता है? तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी आएगा इसमें, गोसुंडी अभिलेख में। कौन से में? गोसुंडी अभिलेख। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसको मारवाड़ का भूला हुआ नायक कहा जाता है? बताइए कि किसको मारवाड़ का भूला हुआ नायक कहा जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत बार क्या एग्जाम में पूछा जाता है। अगर आप राजस्थान में किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो तो उनके लिए क्या है, इनमें से क्या आपके एक या दो या फिर तीन नंबर के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, राव चंद्रसेन। खासकर ये चैप्टर आपका क्या है, Rajasthan high court group D के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान रखना। फिर क्या है, मेवाड़ की गद्दी पर राणा सांगा के राज्याभिषेक के समय दिल्ली का शासन, दिल्ली पर किसका शासन था? यानी मेवाड़ की गद्दी पर राणा सांगा के राज्याभिषेक के समय दिल्ली पर शासन किसका था? तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें, सिकंदर लोदी। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औरंगजेब की मृत्यु के बाद उसके उत्तराधिकार बहादुर शाह ने किस रियासत की राजधानी का नाम मोमिनाबाद रख दिया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि औरंगजेब की मृत्यु के बाद उसके उत्तराधिकारी बहादुर शाह ने किस रियासत की राजधानी का नाम मोमिनाबाद रख दिया था? तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी आएगा, आमेर। Option number C. बढ़ते नेक्स्ट की ओर। महाराणा सांगा की समाधि कहाँ पर स्थित है? बताइए महाराणा सांगा की समाधि है वो कहाँ पर स्थित है? तो चारों ऑप्शन में से जो आपका सही जवाब होगा मांडलगढ़। कहाँ पे है? मांडलगढ़ में, ऑप्शन नंबर सी।
बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है वह शासक जिसे मुंशी देवी प्रसाद ने राजपूताने का कर्ण की संज्ञा दी थी। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये कि वह शासक जिसे मुंशी देवी प्रसाद ने राजपूताने का शासन के राजपूताने का कर्ण की संज्ञा दी थी, तो कौन था वो? तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए आएगा इसमें, राय सिंह को क्या है राजपूताने का कर्ण कहा जाता है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। वह प्रथम राजपूत शासक जिसने अपनी रणनीति में दुर्ग के स्थान पर जंगल और पहाड़ी को अधिक महत्व दिया था। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, ये भी क्या है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। आपको बताना है कि वह प्रथम राजपूत शासक जिसने अपनी रणनीति में दुर्ग के स्थान पर जंगल और पहाड़ी क्षेत्र को अधिक महत्व दिया था, कौन थे? राव चंद्रसेन थे। ऑप्शन नंबर बी है वो आपका बिल्कुल सही जवाब है। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महाराणा प्रताप का पथ प्रदर्शक माना जाता है। महाराणा प्रताप का पथ प्रदर्शक है वो किसको माना जाता है? तो किसको माना जाता है? राव चंद्रसेन को। ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें भी बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। जोधपुर के प्रथम शासक जिन्होंने अकबर की अधीनता स्वीकार की थी, बताइए जोधपुर के प्रथम शासक जिन्होंने अकबर की अधीनता स्वीकार की थी कौन थे? तो वो कौन थे? वो थे मोटा राजा Rao Uday Singh. Option number D आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बीकानेर के महाराजा राय सिंह को किस कृति में राजेंद्र कहा गया है? कि बीकानेर के महाराजा राय सिंह को किस कृति में राजेंद्र कहा गया है? तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, करमचंद्र वंशो कीर्तन काव्य। किसमें? ऑप्शन नंबर सी में बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। आपको बताना है निम्न में से किसे मेवाड़ का भीष्म पितामह कहा जाता है? निम्न में से किसे मेवाड़ का भीष्म पितामह कहा जाता है? तो चारों ऑप्शन में से आपका जो सही होगा वो होगा ऑप्शन नंबर क्या आएगा इसमें आपका सही जवाब? तो चारों ऑप्शन में से अगर आपने ऑप्शन नंबर बी किया है राव चूड़ा, बिल्कुल सही जवाब option number B. Next question क्या है? अब आपके जो क्वेश्चन है वो है जो महिलाएँ हैं राजस्थान की ऐतिहासिक, उनके बारे में भी क्या आपको क्वेश्चन देखने मिले, क्योंकि ये क्वेश्चन भी आपको लास्ट के 10 से 12 क्वेश्चन है वो आपको महिलाओं से संबंधित मिलेंगे। तो क्वेश्चन क्या आपका, मेवाड़ के इतिहास की वह महिला जिसके कारण मेवाड़ के महाराणा लाखा के राजकुमार चूड़ा को राजपाट त्यागने की भीष्म प्रतिमा प्रतिज्ञा करनी पड़ी थी। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, मेवाड़ इतिहास की वह महिला जिसके कारण मेवाड़ के राजा यानी मेवाड़ के महाराणा लाखा के राजकुमार चूड़ा को राजपाट त्यागने की भीष्म प्रतिज्ञा करनी पड़ी थी, वो कौन थी? तो वो थी ऑप्शन नंबर बी आएगा इसमें हंसाबाई। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, महाराणा सांगा की रानी जिसने मेवाड़ पर गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह द्वारा आक्रमण करने पर सहायता हेतु मुगल सम्राट हुमायूं को राखी भेजी थी। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें, महाराणा सांगा की रानी जिसने मेवाड़ पर गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह द्वारा आक्रमण करने पर सहायता हेतु मुगल सम्राट हुमायूं को राखी भेजी थी, कौन थी? तो वो थी कर्मवती। कौन थी? ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? जोधपुर के महाराजा जसवंत सिंह के अल्पवयस्क पुत्र अजीत सिंह को औरंगज़ेब के चंगुल से बचाने में दुर्गादास राठौड़ की सहायता करने वाली धाय कौन थी? तो कौन थी? चार ऑप्शन में से तो इसमें आएगा आपका गोरा धाय, ऑप्शन नंबर बी आएगा बिल्कुल सही जवाब। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? मेवाड़ महाराणा उदय सिंह की सोन नगरा रानी जिसने महाराणा प्रताप जैसे वीर एवं स्वाभिमानी पुरुष को जन्म देकर मेवाड़ का मान बढ़ाया था, कौन थी? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़े। मेवाड़ महाराणा उदय सिंह की सोन नगरी सोन नगरा रानी जिसने महाराणा प्रताप जैसे वीर एवं स्वाभिमानी पुरुष को जन्म देकर मेवाड़ का मान बढ़ाया था, वो कौन थी? तो वो थी जयवंता बाई, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? राजस्थान के मध्यकालीन इतिहास की वह स्वामी भक्त महिला जिसने अपने पुत्र का बलिदान देकर अपने स्वामी महाराणा सांगा के पुत्र उदय सिंह को बचाया था। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। कौन थी वो? वो थी पन्ना दाई, ऑप्शन नंबर सी आएगा इसमें, पन्ना दाई। पन्ना दाई ने क्या है, अपने पुत्र का बलिदान देकर क्या है, स्वामी महाराणा सांगा के पुत्र उदय सिंह को बचाया था। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि डूंगरपुर महारावल आसकरण की रानी जिसने डूंगरपुर में भव्य नौलखा बावड़ी का निर्माण करवाया था, कौन थी? क्वेश्चन को ध्यान से सुने। डूंगरपुर महारावल आसकरण की रानी जिसने डूंगरपुर में भव्य नौलखा बावड़ी का निर्माण करवाया था, कौन थी? Premal Devi, option number D आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि मेवाड़ महाराणा भीम सिंह के राजकुमारी जिसके विवाह को लेकर जयपुर एवं अजमेर राज्यों में युद्ध हुए और अंततः युद्धों का अंत करने हेतु राजकुमारी को जहर दिया था, कौन थी वो? वो थी Krishna Kumari, option number C आएगा इसमें। बढ़ते नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि जोधपुर महाराजा विजय सिंह की पासवान जिन्हें कविराज श्यामलाल श्यामल दास ने जोधपुर की नूर जहां की संज्ञा दी, यानी जोधपुर की नूर जहां की संज्ञा दी थी, किसने दी थी? कविराज श्यामल दास ने। और कौन थी वो? चार ऑप्शन में वो थी Gulab Rai, option number A है वो आपका बिल्कुल सही जवाब है। तो ये तो थे आपके राजस्थान से ऐतिहासिक व्यक्तियों से संबंधित पचास क्वेश्चन। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे लगे, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें और वीडियो को शेयर भी कर दे, ताकि जो भी जितने भाई बहन है वो राजस्थान में जितने भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं वो भी क्या है इस चीज़ का फायदा उठा सके। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में आपको बेल आइकन दिख रहा है इसको भी आपको प्रेस कर लेना है, ताकि जब भी कोई नया वीडियो डाला जाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप क्या है उसको जल्द से जल्द क्या है देख सको। तो आज की इस क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया टॉपिक लेकर।
तब तक के लिए आपको खुश रहना है, स्वस्थ रहना है और अच्छी तरह से पढ़ते रहना है। तो आज की क्लास में बस इतना ही। धन्यवाद।